चलिए आगे बढ़ते हैं लास्ट क्लास से। तो हम पढ़ रहे थे लास्ट क्लास के अंदर मैट, हमने देखा था कि मैट के अंदर हमको क्या करना होगा। तो मैट की लाइबिलिटी आती है बुक प्रॉफिट का 15%। फिर हमने कुछ और बातें पढ़ी इसके अंदर और फिर हमने देखा कि बुक प्रॉफिट कैसे निकालना है। तो बुक प्रॉफिट के अंदर हमने देखे अलग अलग पॉइंट के कोई भी इनकम टैक्स हो जो ऐड जिस जिसको करना है वो देख रहे थे। तो इनकम टैक्स और उसका प्रोविज़न ऐड बैक करना है, डीडीटी इंटरेस्ट सरचार्ज भी ऐड बैक करना है, लेकिन STT, CTT, penalty, wealth tax add back नहीं करना है। ट्रांसफर टू रिजर्व ऐड करना है, ट्रांसफर फ्रॉम रिजर्व लेस करना है। अनअसर्टेन लाइबिलिटीज के लिए बनाया गया प्रोविजन भी ऐड बैक करना होगा, असर्टेन वाला ऐड बैक नहीं करना है। Provision for the losses of subsidiary company और एक्चुअल लॉसेज इनको भी ऐड बैक कर देना है। यहां तक अपन पढ़ चुके थे, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ रहे हैं अपन। The amount or amounts of expenditure related to any income to which section 10, section 11 और सेक्शन 12 अप्लाई। देखिए ये यहां पर क्या बोलना चाह रहा है, सेक्शन 10, सेक्शन 11 और सेक्शन 12, इनमें जनरली क्या है, एग्जम्प्टेड इनकम्स है। 10 के अंदर काफी सारी एग्जम्पशंस है, agriculture, share of profit from firm, 11 12 जो है assessment of charitable religious trust वगैरह में हम पढ़ते हैं। यहाँ क्या बोला गया कि ये 10 11 12 की जो भी इनकम है, अगर इनकम आ रखी है तो उसे तो लेस कर दो, और इस इनकम को कमाने के लिए आपने अगर कोई खर्चा किया हुआ है तो उसे ऐड कर देना है 10 11 12 की इनकम। तो सेक्शन 10 में आने वाली, 11 में आने वाली और 12 में आने वाली कोई भी इनकम अगर आ रखी है तो उसे लेस करोगे, और इनको अर्न करने के लिए अगर कोई एक्सपेंस किया हुआ है तो उसे ऐड कर दोगे, ऐड बैक करना होगा।
तो बड़ा सिंपल सा प्रोविजन, लेकिन सर एक टेन डबल ए सेज वाला होता है, वो सेक्शन अलग है, टेन अलग है और टेन डबल ए अलग है। टेन डबल ए पर एप्लीकेबल नहीं होगा, मतलब उसका कुछ भी ऐड लेस आपको कुछ भी नहीं करना है। टेन डबल ए की इनकम है तो उसे लेस नहीं करना है, टेन डबल ए की इनकम को कमाने के लिए कोई खर्चा करा हुआ है तो उसे ऐड नहीं करना है, ना उसे ऐड करना है ना उसे लेस करना है। मतलब टेन डबल ए एक अलग सेक्शन है, ध्यान रखिए। टेन अलग है, टेन ए अलग है, टेन डबल ए अलग है, ये अलग सेक्शंस होते हैं और टेन अपने आप में अलग सेक्शन होता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब ए बी सी डी लग जाता है तो सेक्शन अलग बन जाता है, वो वही सेक्शन नहीं रहता है। तो इधर आइए देखिए, वापस से अपन इसी बात को पढ़ते हैं। द अमाउंट और अमाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर, इधर एक्सपेंसेस की बात की गई है। आप एक्सपेंस कर रहे हो, खर्चा कर रहे हो, किससे रिलेटेड? कोई ऐसी इनकम जो कि बता रखी है सेक्शन 10, 11 और 12 जिन पर लगता है। ये ten double A not liable for MAT, इसका मतलब क्या है कि आपको ना तो एक्सपेंस ऐड करने ना इनकम लेस करनी, मतलब उसको छेड़ना ही नहीं है, कुछ भी नहीं करना है उसका, तो ऑटोमेटिकली वो अनअफेक्टेड रहेगी। तो ये था अपना अगला पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, पॉइंट जी की तरफ। पॉइंट जी क्या बोल रहा है, आइए देखते हैं। द अमाउंट और amounts of expenditure related to the income being share of assessee in the income of AOP BI on which no income tax is payable in accordance with the provision of section 86. देखिए इसका मतलब क्या है, उसको समझते हैं। ये एक एओपी है, ये कंपनी है, ये कंपनी इस एओपी के अंदर मेंबर है, तो इसलिए कंट्रीब्यूशन करा। एओपी से बदले में रिटर्न में मिलती है इनकम, और इस इनकम को कमाने के लिए खर्चे भी करने पड़ते हैं। लेकिन देखिए एओपी बीओआई का अगर हम असेसमेंट पढ़ेंगे तो वहां पर हम देखते हैं कि अगर किसी भी एओपी बीओआई की मेंबर यदि कंपनी बन जाती है तो एओपी बीओआई पर जो टैक्स की रेट होती है ना वो हो जाती है एमएमआर, मैक्सिमम मार्जिनल रेट। तो एओपी की मेंबर यहां पर क्या है, कंपनी, तो एओपी पर टैक्स की रेट क्या लगेगी, एमएमआर, मैक्सिमम मार्जिनल रेट। अभी यहां पर समझना क्या जरूरी, वहां पर बोला है सेक्शन 86 में टैक्सेबल नहीं हुआ। सेक्शन 86 में एक रिबेट है, वो रिबेट किसे मिलती है और कैसे मिलती है, देखो सेक्शन 86 की रिबेट मिलती है मेंबर को। कब मिलती है मेंबर को? जब एओपी बीओआई पर स्लैब रेट लगी हो तब मिलती है। तो स्लैब रेट इस पर लगती है तो मेंबर को मिलती है 86 की रिबेट। लेकिन यहां पर देखो क्या है, एओपी पर जब कंपनी मेंबर होगी, क्योंकि ये मैट कंपनी के लिए, तो जब एओपी के अंदर कंपनी मेंबर होगी तो एओपी के ऊपर जो टैक्स रेट लगेगी वो क्या लगेगी, एमएमआर मैक्सिमम मार्जिनल रेट से टैक्स लगेगा। तो जब एओपी के अंदर मेंबर एक कंपनी बन जाती है तो एओपी पर एमएमआर लग जाता है, और जब एओपी पर एमएमआर लगता है तो कोई 86 की रिबेट नहीं मिलती है। 86 की रिबेट तभी मिल पाती है जब एओपी पर क्या लगे, स्लैब रेट। बोले सर स्लैब रेट कब लगती है, इसकी भी कंडीशन है जब सारे मेंबर्स की इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से कम होती है तब जाकर के स्लैब रेट वगैरह लगा करती है। बट ऐसा कुछ होगा ही नहीं यहाँ पर, क्योंकि जब भी कंपनी मेंबर बन गई तो कंपनी के लिए तो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है ही नहीं, जीरो है उसके लिए तो। तो इसलिए हमेशा जब भी एओपी में मेंबर कंपनी बनेगी तो लगेगी एमएमआर। तो ये बात तो कंफर्म हो गई। अभी यहाँ पर बात ये हो रही है सर कि अब ये कंपनी ने इसमें मेंबर बनी हुई है तो अब इसको पैसा भी लगाना होता है इस एओपी के अंदर और बदले में मिलती है इनकम भी। तो ये जो खर्चा आप कर रहे हो इस इनकम को कमाने के लिए एओपी के शेयर को, तो ये एक्सपेंस तो हो जाएगा ऐड, और ये जो इनकम मिल रही है ये हो जाएगी लेस। तो share in the income of AOP less करना है और इस इनकम को कमाने के लिए जो खर्चा किया है उसे ऐड कर देना है। तो ये ट्रीटमेंट अपने इस पॉइंट का है। ये पॉइंट का ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि share in the income of AOP less कर दो और इस इनकम को कमाने के लिए अगर कोई खर्चा कराया तो उसे ऐड कर दो। ये काम करना है। चलिए अब इसको एक बार वापस से इधर इस पॉइंट को पढ़ते हैं। The amount और अमाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर, ओनली इधर खर्चे की बात की गई है, इनकम वाली साइड में इनकम लेस वाला आएगा। Related to the income being share of the assessee in the income of AOP BOI on which no income tax is payable in accordance with the provision of section. बोले आपने सेक्शन 86 के अकॉर्डिंग नहीं दिया तो कैसे दिया है, फिर एमएमआर से दिया है। तो ओवरऑल कॉन्क्लूसिव बात ये निकली कि एओपी की इनकम में जो हिस्सा है उसे लेस करना है और उस इनकम को कमाने के लिए जो खर्चा किया है उसे ऐड करना है। ये काम हमको करना है, पॉइंट नंबर जी बोलता है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर एच की तरफ बढ़ जाते हैं।
पॉइंट एच क्या बोल रहा है, the amount और amount of expenditure related to the income accruing और arising to an assessee being a foreign company from the capital gain arising on transaction in securities और इंटरेस्ट, रॉयल्टी और fees for technical services chargeable to tax rates specified in chapter 12. The income tax payable thereon in accordance with the provision of the act other than the provision of this chapter is a rate less than the rate specified in section subsection 1. देखिए क्या मतलब है, इसको समझते हैं। एच पॉइंट की बात हो रही है यहाँ पर। अभी ये जो प्रोविजन है ये ओनली फॉरेन कंपनी के लिए, तो ये वाला पॉइंट तभी आ पाएगा जब जो कंपनी है जिसका क्वेश्चन आया है वो क्या है, एक फॉरेन कंपनी। तो ये एक फॉरेन कंपनी है। फॉरेन कंपनी देखिए क्या अर्न करे, कैपिटल गेन सबसे पहली चीज तो। और कैपिटल गेन देखो, कैपिटल गेन अगर लॉन्ग टर्म होता है तो उस पर टैक्स की रेट है 10% अबाउ रुपीज 1 लाख, 1 लाख से ऊपर 10% टैक्स लगता है। और इसी तरीके से कुछ और इनकम भी है, रॉयल्टी, इंटरेस्ट और फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज। देखो फॉरेन कंपनी बोलती है कि भाई आपने कैपिटल गेन का प्रोविजन बनाया और उसमें टैक्स लगाते हो 10% का। बोले बहुत बढ़िया बात। बोले क्यों लगाते हो? बोले ताकि हम मोटिवेट कर सकें टैक्स नहीं लेना। बोले बहुत बढ़िया बात है। बोले इसी तरीके से आप रॉयल्टी, इंटरेस्ट और फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज है, इन पर भी टैक्स की रेट लगती है 10%, इनके ऊपर टैक्स की रेट है 10%। बोले लेकिन तुम ये पागल बनाते हो। बोले क्यों भाई पागल क्यों बनाते हैं? बोले तुमने बोल रखा है इस पे टैक्स की रेट 10% है, बट तुम तो कंपनी पर मैट लगा देते हो, और मैट लगा करके तुम कितना एटलीस्ट 15% तो ले ही लेते हो बुक प्रॉफिट का। तो जो तुमने ये 10% बोला हो तो गलत हो गई बात, आप एक्चुअल में तो 15% ले रहे हो, ऐसे बोलो। सरकार बोली नहीं हमारा इंटेंशन ऐसा नहीं। तो सरकार ने बोला ऐसी इनकम्स जो कि एक फॉरेन कंपनी कमा रही है और उस पर जो टैक्स की रेट लगती है वो मैट की रेट से कम है, मतलब 15% से कम टैक्स रेट वाली जो इनकम्स है, ये रही जैसे, बोला इनको हम लेस कर देंगे अगर आ रखी होगी तो, और इनको कमाने के लिए जो खर्चा करोगे उसे हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो कोई भी फॉरेन कंपनी जिसने इस टाइप की इनकम्स कमाई है, कैपिटल गेन की, royalty, interest, fees for technical services. अभी देखिए पी एंड एल के अंदर दो चीजें होगी, एक तो इसकी इनकम होगी, अगर इनकम आ रखी है तो उसे क्या कर देना है, लेस, और इस इनकम को कमाने के लिए आपने कोई खर्चा किया होगा उसे कर देना है ऐड। तो अभी ऐड में तो इसके खर्चे की बात की गई है, तो लेकिन जो इनकम की बात हो रही है उस पर टैक्स की रेट मैट की रेट से कम होनी चाहिए। ये था अपना पॉइंट नंबर एच। देखिए पॉइंट को वापस से पढ़ते हैं, क्या बोला गया है, द अमाउंट और amount of expenditure related to the income. खर्चे कर रहे हो किस, किसी इनकम से रिलेटेड, बोला कौन सी इनकम और कौन, बोला असेसी होनी चाहिए फॉरेन कंपनी। किस पर कर रहे हैं भाई, कैपिटल गेन पर, सिक्योरिटीज के ऊपर, और इंटरेस्ट, रॉयल्टी और फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज, इनके ऊपर जो टैक्स की रेट है ना वो 10% है, chargeable to rate specified in chapter 12। The income tax payable thereon with accordance with the provision of this act other than the provision of this chapter is at a rate less than the rate specified in subsection 1। मतलब क्या है कि इन पर लगने वाली टैक्स सबसेक्शन 1 मतलब 115 जेबी का सबसेक्शन 1 जिसमें 15% बताया गया है, उससे कम टैक्स रेट है अगर इन इनकम्स पर। तो सरकार बोलती है अगर ये इनकम आ रखी है तो उसे लेस कर देंगे और ये खर्चा इस पर जो कर रहे हो उसे हम ऐड कर देंगे। तो ये ट्रीटमेंट बताया गया है कि इनकम लेस और खर्चा ऐड कर दिया जाएगा। अगले पॉइंट पर बढ़ते हैं। The amount representing notional loss on transfer of a capital asset being share of a special purpose vehicle to a business trust in exchange of units allotted by the trust or notional loss resulting from any change in carrying amount of the said units or the amount of loss on transfer of units referred to in clause, uh, 17 of section 47. अब ये क्या बात बोली है देखिए, इस पर बात करते हैं। पॉइंट नंबर आई, ये एक कंपनी है, कंपनी के अपने एओए एमओए होते हैं, वो उससे लिमिटेड होती है।
कंपनीज कुछ स्पेशल काम अगर करने हो तो फिर उसके लिए अलग से एसपीवी बनाती है। क्या हमने ये पहले भी पढ़ा है? एसपीवी कहीं वर्ड आया है? बताओ, नाम सुना है कि नहीं सुना? हम्म, स्पेशल पर्पस व्हीकल का नाम सुना है? सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट के अंदर बैंक एसपीवी बनाता है। किस लिए बनाता है एसपीवी? ताकि वो लोन ट्रांसफर होके पैसा आ जाए बैंक के पास, स्पेशल पर्पस। जब किसी स्पेशल काम के लिए कोई एंटिटी क्रिएट की जाती है तो उसे स्पेशल पर्पस व्हीकल, देखो नाम में स्पेशल पर्पस व्हीकल, किसी स्पेशल पर्पस के लिए बनाई गई है। गाड़ी से मतलब नहीं है यहाँ पर, तुम सोचो कोई गाड़ी है, तो स्पेशल पर्पस व्हीकल एसपीवी बनाई इस कंपनी ने कोई काम करने के लिए स्पेशली। अब इधर एक असेसी है, बिजनेस ट्रस्ट है ये। देखो एसपीवी के क्या होते हैं? शेयर्स, और बिजनेस ट्रस्ट के पास में क्या होती है? यूनिट्स। इनका हो रहा है एक्सचेंज। बिजनेस ट्रस्ट से एसपीवी यूनिट्स ले रही है, एसपीवी बिजनेस ट्रस्ट को जो है शेयर्स दे रही है। अब ये एक्सचेंज करते टाइम वैसे तो देखो कोई गेन और लॉस नहीं होगा एक्चुअल में, क्योंकि यहाँ तो क्या हुआ है सिर्फ एक्सचेंज, खरीदा बिका कुछ नहीं है। बट ये एक्सचेंज करते टाइम अब एसपीवी, ये तो एसपीवी किसकी? कंपनी की, तो वो देखेगी तो सही ना कि भाई मुझे एट the and आज यूनिट्स की वैल्यू कितनी चल रही है मार्केट में, हालाँकि सेल वगैरह कुछ नहीं हुआ, उसी से उसको पता चलेगा कि मुझे गेन हो रहा है या लॉस हो रहा है। एसपीवी मार्केट में जाकर के चेक कर रही है कि भाई मैंने इसको 10 लाख के शेयर दिए, मुझे बदले में 9 लाख की यूनिट्स आज के टाइम पर मिल रही है, तो 1 लाख रुपए क्या उसका नोशनल लॉस है, एक्चुअल में नहीं हुआ लेकिन वो हो सकता है। तो इसको जो एक्सचेंज के ऊपर होता है वो दो टाइप की चीजें हो सकती है, हो सकता है ज्यादा भी हो जाए, तो एक तो हो सकता है नोशनल लॉस और एक हो सकता है इस एक्सचेंज पर हो जाए आपको कोई नोशनल गेन। नोशनल लॉस अगर है तो उसे ऐड कर दो, गेन अगर हो रहा है तो लेस कर दो। अब बाद में जाकर के लेकिन कभी ना कभी तो इसको एक्चुअल में सेल भी तो करोगे इन यूनिट्स को।
जब एक्चुअल में यूनिट सेल करोगे तो उल्टा ट्रीटमेंट हो जाएगा। अब उस टाइम पर कुछ नोशनल नहीं होगा, उस टाइम पर एक्चुअल होगा जो होगा। उस टाइम पर या तो एक्चुअल लॉस होगा या एक्चुअल गेन होगा, उल्टा ट्रीटमेंट हो जाएगा। लॉस है तो लेस हो जाएगा, गेन है तो ऐड हो जाएगा। जब गेन लेस किया जा रहा है और लॉस ऐड किया जा रहा है, मतलब इस पॉइंट ऑफ टाइम पर ये मैट में कवर नहीं हो रहा, बुक प्रॉफिट में नहीं जा रहा है। आप देखो गेन हटा रहे हो, गेन को मतलब बाहर निकल रहा है उल्टा। वहीं देखो यहां पर गेन को ऐड किया जा रहा है, लिया जा रहा है, मतलब प्रॉफिट में शामिल किया जा रहा है। मतलब इस टाइम पर तो मैट लग रहा है, उस टाइम पर मैट लग ही नहीं रहा है। इसका मतलब ये, तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पर तो मैट लगता है, जब एक्चुअल में सेल करोगे तब तो मैट लगेगा, लेकिन अभी नोशनल गेन और लॉस होता है तो उसके ऊपर मैट नहीं लगेगा। ये बात इसकी ये है। तो इनकम गेन वाला पार्ट तो जो है अलग से आएगा, और ये जो एक्चुअल लॉस और गेन है इसका पॉइंट भी अलग से आगे दे रखा है दोनों के अंदर, तो हमको वहां पर अब पढ़ने की नीड नहीं पड़ेगी। और वहां पर वैसे भी कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज है काफी, तो हमको इस तरीके से इसको याद में रखना है कि एक्चुअल पे तो लगेगा और नोशनल वाले पर मैट नहीं लगेगा। चलिए अब इस पॉइंट को वापस से देखिए, इधर पढ़ते हैं। The amount representing notional loss on transfer of capital asset, किस वजह से हुआ है? एसपीवी के शेयर बिजनेस ट्रस्ट को दिए या कैरिंग अमाउंट चेंज कर दिया आपने, भाई 10 लाख का था अभी 9 लाख पर दिखाने लग गए, तो कैरिंग अमाउंट चेंज होता है, असेट के साथ भी होता है आपके, और तो वहां पर भी आप पढ़ोगे, और शायद A S twenty eight, A S ten में भी आप इसके बारे में पढ़ोगे। तो कैरिंग अमाउंट चेंज करने की वजह से, मतलब एक्चुअल में कुछ नहीं हुआ अभी, सिर्फ और सिर्फ नोशनल है, एक्चुअल में वो चीज है ही नहीं। तो सरकार बोलती है जो चीज एक्चुअल में नहीं है ना, अभी नोशनल है ना, उस पर हमको मैट नहीं लेना, तो इसलिए उसकी इनकम को हटा दो, लॉस है तो उसको ऐड कर दो नोशनल को। लेकिन जब एक्चुअल में होगा तब लेंगे, दोनों टाइम तो ले ही नहीं सकते, नहीं तो बोलेंगे नोशनल पे भी ले लिया और एक्चुअल हो रहा तब फिर से ले लिया, तो वहां पर नहीं ले रहे, बोले एक्चुअल में हो रहा है तब लेंगे। बोले कैसे लोगे, गेन हुआ तो बोला ऐड कर दो, और लॉस हुआ है तो बताओ लेस कर दो, तो ऑटोमेटिकली ले लिया हमने, एक्चुअल पे लेंगे नोशनल पे नहीं लेंगे, इसको ध्यान में रखना है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। एनी अमाउंट और amount of expenditure relatable to the income by way of royalty in respect of patent chargeable to tax under section 115 BBF.
सेक्शन 115 बीबीएफ की बात हो रही है। सेक्शन 115 बीबीएफ में आती है रॉयल्टी ऑन पेटेंट, और रॉयल्टी ऑन पेटेंट के ऊपर जो ये 115 बीबी, बीबीएफ लगता है ना, ये बोलता है इसके ऊपर टैक्स की रेट लगाएंगे हम 10%। बोला इसके ऊपर टैक्स की रेट 10% है, लेकिन तुम मैट लगा करके इस पर पैसे ले लेते हो। बोला ऐसा नहीं है भाई। तो बोला फिर क्या करोगे? बोला देखो रॉयल्टी ऑन पेटेंट अगर इसकी इनकम आ रखी है तो उसे लेस कर देना, और इससे रिलेटेड कोई एक्सपेंडिचर है तो उसे ऐड कर देना, बोला आपका काम हो जाएगा। देखो हमने नहीं लगाया ज़्यादा टैक्स, ऐसा नहीं है, हमने उसके ऊपर कम ही टैक्स लगाया। देखिए इस पॉइंट को वापस से पढ़ते हैं। द अमाउंट और अमाउंट्स ऑफ एक्सपेंडिचर, खर्चे जो कि इस इनकम से रिलेटेड है जो कि 115 बीबीएफ में बताई गई है, जिसपे रॉयल्टी ऑन पेटेंट की इनकम है, टैक्स लगता है 10% की रेट से। चलिए इसके बाद में हम बात करते हैं आगे डेप्रिसिएशन के बारे में, बाद में बात करेंगे इकट्ठा, क्योंकि ये लेस में भी आएगा फिर से। तो अभी तो सिंपल सी बात यह है कि जो भी डेप्रिसिएशन है उसको ऐड करना है, दे रखा है उसको, तो अभी तो इसमें ज़्यादा समझने का नहीं है, बट अभी ये लेस में आएगा जब ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अभी तो इतनी सी बात है, डेप्रिसिएशन जो भी डेबिट कर रखा है उसको ऐड बैक कर दो। नेक्स्ट है deferred tax and the provision created thereof. Deferred tax का क्या करना है? डेफर्ड टैक्स जानते हो क्या होता है या नहीं जानते? पहले तो ये बताओ।
पे अभी करना बेनिफिट ओवर the years.
हम्म,
Payment lump sum में अभी करनी है, उसका benefit over the years.
Deferred tax डेफर टैक्स का टॉपिक पढ़ लिया क्या तुमने? ये डेफर टैक्स का आएगा भी तुम्हारे। डेफर टैक्स का मतलब क्या होता है, कई बार हम टैक्स जो है ज़्यादा पे कर देते हैं एडवांस में, बट हमारा एक्चुअल में कम बन रहा होता है, तो इसको बोलते हैं डेफर टैक्स असेट, हमने ज़्यादा पे कर रखा है। और अगर हमने कभी एडवांस में टैक्स कम पे कर रखा है और हमारा एंड में जाके और बन रहा है, तो उसे और जमा कराना होता है, उसे डेफर टैक्स लाइबिलिटी बोलते हैं। जनरली अकाउंटिंग के टैक्स और इनकम टैक्स के प्रॉफिट में डिफरेंस आने की वजह से डेफर टैक्स असेट और लाइबिलिटी क्रिएट होती है। जब हमारा टैक्स ज़्यादा है तो वो असेट है, जब कम है तो वो लाइबिलिटी है। अभी डेफर टैक्स क्या हो सकता है, मे बी पॉसिबल कि आपको डेबिट में दिया जा सकता है और क्रेडिट में भी हो सकता है। पी एंड एल के डेबिट साइड में दिया हुआ है, दोनों में आना पॉसिबल है इसका। हो सकता है डेफर टैक्स जो है डेबिट साइड में दे रखा हो और हो सकता है कि डेफर टैक्स जो है वो क्रेडिट साइड में दे रखा हो। अगर डेफर टैक्स आपको डेबिट साइड में दे रखा है तो ऐड कर दो, क्रेडिट साइड में दे रखा है तो लेस कर दो। ये ट्रीटमेंट हो गया सिंपल सा इसका। डेफर टैक्स डेबिट साइड में आ रखा है तो ऐड कर देंगे, क्रेडिट साइड में आ रखा है तो लेस कर देंगे। ये डेफर टैक्स की बात हो गई अपनी। The amount of defer tax and the provision. अब ये कौन सा डेफर टैक्स है? डेफर टैक्स असेट भी होता है, डेफर टैक्स लाइबिलिटी भी होता है। तो इसलिए आपको ये देखना है कि डेबिट में आ रहा है या क्रेडिट में आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग एड लेस हमको कर देना होगा इसको। ये पॉइंट नंबर था अपना I L. Point number M देखिए क्या बोल रहा है, any amount set aside as provision for diminution in the value of any asset. आपने कोई प्रोविजन इस डर से बनाया है कि कल को असेट की वैल्यू कम हो जाएगी। जैसे एक प्रोविजन ऊपर और आया था, प्रोविजन फॉर अनअसर्टेन लाइबिलिटी को एड बैक करना होता है, असर्टेन वाले को नहीं करना होता है। एक प्रोविजन तो वहाँ आ गया, एक प्रोविजन फिर से आया, provision for diminution in the value of asset, किसी असेट की वैल्यू कम ना हो जाए। जैसे बैड डेट्स है, आ, एक लाख के डेटर है, हमको ऐसा लग रहा है कि एटी थाउजेंड ही आएँगे, तो डेटर अपने आप में एक असेट है जिसकी वैल्यू ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज कम आएगी, तो हमने क्या बना लिया, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स बना लिया, इसे एड बैक करा जाएगा।
क्योंकि ये provision for diminution in the value of asset है। आप इस चक्कर में कोई प्रोविजन बना रहे हो कि कल को उसकी वैल्यू कम ना हो जाए। इन्वेस्टमेंट कर रखा है, आपको लगता है कि इन्वेस्टमेंट है 10 लाख का, लेकिन इसकी वैल्यू कहीं 8 लाख ही मिले तो, तो 2 लाख का तुमने क्या बना लिया, प्रोविजन फॉर इन्वेस्टमेंट बना लिया। इस टाइप के प्रोविजन जो कि असेट की वैल्यू गिर ना जाए इस डर से बनाए जाते हैं, उस टाइप के प्रोविजन को एड बैक करना होगा। देखिए यहां पर क्या बोला गया, any amount set aside, set aside मतलब प्रोविजन बनाना, एज प्रोविजन फॉर डिमिनिशन मतलब कमी, reduction in the value of any asset. जैसे provision for bad and doubtful debts as it comes to provision for diminution in the value of asset namely debtors. Debtor एक असेट है, उसकी वैल्यू कम ना हो जाए कहीं। Provision for diminution in the value of any investment और asset as per section 13 and 28। 13 किसका है? तो फाइनल में आगे कुछ भी नहीं है, ऐसे मुंह बना लेते हो बस।
गवर्नमेंट का
12 किसका है? 11 किसका है?
फॉरेन एक्सचेंज।
12 किसका है? फॉरेन एक्सचेंज आ गया, गवर्नमेंट ग्रांट। 13 है इन्वेस्टमेंट का, related to the investment. 28 impairment of asset, पढ़ा नहीं तुमने इंपेयरमेंट? अच्छा चलो, तो ये वाली चीजें हैं। अगर आप किसी भी असेट की वैल्यू कम ना हो जाए इस चक्कर में आप बना रहे हो तो ये जो है वो एड बैक कर दिया जाए। अच्छा वैसे तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ये तो इंटर की चीज है, फाइनल की थोड़ी है ये, ये तो इंटर वाले को आती है, ये इसकी लिस्ट ही नहीं पता तुमको कौन सा किसका है। चलिए एम के बाद में एन पॉइंट की तरफ बढ़ रहे हैं। एन पॉइंट क्या बोल रहा है? The amount standing in the revaluation reserve relating to the revalued asset on the retirement और डिस्पोजल ऑफ सच असेट। देखिए ये पॉइंट क्या बोल रहा है, एन पॉइंट। ये कोई मशीनरी है हमारे पास में, इस मशीनरी के अगेंस्ट में हमने एक रिवैल्यूएशन रिजर्व क्रिएट कर रखा है 5 लाख रुपए का।
अब इस मशीनरी का हम क्या कर रहे हैं, रिटायरमेंट और डिस्पोजल। इस मशीनरी को या तो हम रिटायर कर रहे हैं या डिस्पोजल कर रहे हैं। तो इसके अगेंस्ट में जो रिवैल्यूएशन रिजर्व में पैसा पड़ा है इसको ऐड बैक कर दो। कोई भी असेट जिसे आप डिस्पोज ऑफ या रिटायरमेंट कर रहे हैं, अगर उसके अगेंस्ट में आपने कोई रिवैल्यूएशन रिजर्व क्रिएट कर रखा है तो उस रिवैल्यूएशन रिजर्व में जो भी पैसा पड़ा है उसे आप ऐड कर देंगे बुक प्रॉफिट के अंदर। तो कोई भी असेट, देखिए अब इस पॉइंट को एक बार वापस से पढ़े, यहाँ पे क्या लिखा है, the amount standing in revaluation reserve. Revaluation reserve में जो भी पैसा पड़ा है किससे रिलेटेड, रिवैल्यूड असेट से। भाई इसका वैल्यू ज्यादा लगाई होगी तभी रिजर्व में पड़ा होगा कि 10 लाख की को 15 लाख पे वैल्यू करा तो 5 लाख कहाँ जाता है, रिवैल्यूएशन में। असेट ऑन द रिटायरमेंट और डिस्पोजल ऑफ सच असेट। तो ये जो असेट है अगर इसके अगेंस्ट में रिवैल्यूएशन रिजर्व क्रिएटेड है, रिवैल्यूएशन रिजर्व ज्यादा वैल्यू करने से आता है। अगर आपने उस असेट का रिटायरमेंट या डिस्पोजल कर दिया है तो अब रिवैल्यूएशन का क्या काम, वो असेट तो चली गई, तो इसलिए बोला कि इसको आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। अगर रिवैल्यूएशन रिजर्व में कोई पैसा पड़ा होगा तो उसे ऐड कर देना। ये बात यहां पर बोली गई है। क्लियर है सभी को ये वाली बात? नेक्स्ट, यहां पर बहुत सारी कहानी दे रखी है। क्या ये सेक्शन पहले भी आया? देखो ऊपर, ये वही है एक्चुअल वाला। मैंने आपको क्या बताया था कि नोशनल वाले पर तो लगेगा ही नहीं, तो लॉस है तो ऐड करना है, गेन है तो लेस करना है। फिर हमने बोला था जब एक्चुअल में होगा तब गेन को ऐड करना है, लॉस को लेस करना है, ये वही है। तो इसको पढ़ने की ऐसे जरूरत नहीं है हमको। और ये एसपीवी की यूनिट्स को ट्रांसफर करने पर होने वाले गेन और लॉस की बात करता है ये, उस पर 47 लगता है, मतलब ट्रांसफर नहीं मानते। तो इसीलिए इस ओ पॉइंट को हमें पढ़ना नहीं है, ऐसा पॉइंट वापस से आएगा। यहाँ पर देखो गेन की बात की गई है, नोशनल तो लॉस आया था, एक्चुअल क्या आ रहा है, गेन आ रहा है। इसी तरीके से लेस के अंदर भी आएगा, नोशनल तो क्या आ जाएगा गेन, और एक्चुअल क्या आ जाएगा लॉस आ जाएगा। तो दोनों पॉइंट वहां भी आ जाएंगे। तो यहाँ पर सारे के सारे ऐड वाले पॉइंट हो चुके हैं अपने ऊपर वाले, जितनी भी चीजें ऐड होगी वो वाले पॉइंट। देखो एक बार इनको देख लेते हैं, यहाँ पर कौन कौन से पॉइंट्स आए ऐड के अंदर, क्योंकि लेस वाले में ज्यादा कुछ नहीं है, इनका उल्टा ही है, लगभग 2-4 पॉइंट एक्स्ट्रा है बस। कोई भी इनकम टैक्स का अमाउंट Dividend distribution tax, interest surcharge सब एड बैक करने हैं, सेस भी एड बैक करना है, but STT, CTT, penalty, wealth tax add नहीं करने होंगे। उसके बाद ट्रांसफर टू रिजर्व ऐड करना है, ट्रांसफर फ्रॉम रिजर्व लेस करना है, शिपिंग कंपनी को छोड़ देना। उसके बाद में आपने कोई भी अमाउंट सेट असाइड करा है, प्रोविजन बनाया है फॉर अनअसर्टेन लाइबिलिटी, ऐसी लाइबिलिटी जिनका आता पता ही नहीं है भाई, उसके अगेंस्ट में प्रोविजन क्रिएट करा हुआ है तो उसको ऐड कर दो। लाइबिलिटी सर्टेन है तो उसको ऐड बैक नहीं करना होगा। सब्सिडरी कंपनी के प्रोविजन और इवन एक्चुअल लॉसेज, इनको भी ऐड बैक कर देना है। 10, 11, 12 में बताई गई इनकम को लेस करना है और इस इनकम को कमाने के लिए अगर कोई खर्चा आ रखा है तो उसे ऐड कर देना है। टेन डबल ए का कुछ नहीं करना है भाई, टेन डबल ए मतलब सेज से रिलेटेड कुछ आपको प्रॉफिट्स वगैरह मिल जाए तो कुछ भी मत करना। नेक्स्ट, अगर कंपनी किसी एओपी बीओआई में मेंबर है और उस एओपी बीओआई की इनकम में जो शेयर मिल रहा है उसे लेस करना है और इस इनकम को कमाने के लिए जो खर्चा करा है उसे ऐड कर देना है। पॉइंट नंबर एच क्या बोलता है, फॉरेन कंपनी के लिए है। अगर कोई भी फॉरेन कंपनी जो है कैपिटल गेन अर्न कर रही है या फिर interest, royalty, fees for technical services, तो इन पर जो टैक्स की रेट है वो लेस है, कम है, 10% है, मतलब मैट की रेट से कम है। तो बोला फॉरेन कंपनी अगर ये इनकम्स आ रखी है तो, तो इसे लेस कर दो और इस इनकम को कमाने के लिए जो खर्चा कर रहे हो उसे ऐड कर दो। इसके ऊपर जो टैक्स की रेट है वो मैट की रेट से कम होनी चाहिए। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलता है, ये अभी अभी हमने बात करी जो एक्सचेंज होता था, ये वाले एक्सचेंज के ऊपर अपन ने बात करी थी कि एस कंपनी ने एसपीवी बनाई और एसपीवी के शेयर्स और उसके शेयर्स का एक्सचेंज हो रहा हो, ये वाली बात। तो एक्सचेंज पे जो नॉशनल लॉस होगा वो ऐड होगा, नॉशनल गेन होगा वो लेस होगा, और जब एक्चुअल वाला होगा तो एक्चुअल वाले में उल्टा हो जाएगा, लॉस तो लेस होगा और गेन जो है ऐड हो जाएगा। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्या बोला गया है, 115 बीबीएफ में बताई गई इनकम, रॉयल्टी ऑन पेटेंट की इनकम है, रॉयल्टी ऑन पेटेंट की इनकम अगर है तो लेस करना है और इस इनकम को कमाने के लिए अगर कोई खर्चा आ रखा है तो उसे ऐड करना होगा। डेफर टैक्स हमने क्या बात करी, अगर डेबिट में आ रखा है तो ऐड कर दो और क्रेडिट में आ रखा है तो उसे लेस कर दो।
डेप्रीशिएशन जितना भी एक बार तो ऐड कर दो, अभी लेस में ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेस के अंदर डेप्रीशिएशन ये फिर से आएगा, वहां पर हम एग्जाम्पल से भी समझेंगे इसको। फिर उसके बाद में बोला गया कि किसी भी असेट की वैल्यू कहीं कम ना हो जाए, इस वजह से आपने प्रोविजन क्रिएट करा हुआ है, provision for diminution in the value of asset, तो उसे क्या कर देना है आपको, एड बैक कर देना है। और इसके बाद में यही आ गया वो एसपीवी वाला जो एक्सचेंज होता है वो वाली बात आ गई कि एक्सचेंज के टाइम पर अगर आपको नोशनल गेन और लॉस है तो उसका ट्रीटमेंट है, फिर उसका उल्टा जो है एक्चुअल के साथ में ट्रीटमेंट है। इसके बाद में जो चालू होते हैं वो होते हैं लेस करने वाले। अभी लेस के पॉइंट देखोगे तो हमने पहले से पढ़ लिए काफी सारे पॉइंट, जैसे ट्रांसफर टू रिजर्व ऐड होगा तो ट्रांसफर फ्रॉम रिजर्व लेस होगा। तो पहला पॉइंट देखो क्या है, the amount withdrawn from any reserve और प्रोविजन, ट्रांसफर फ्रॉम रिजर्व हो गया ये, transfer to reserve. If such amount is credited to the P&L provided where this section is applicable to an assessee in any previous year, the amount withdrawn from reserve created or provision made in the previous year shall not be reduced from the book profit unless the book profit of such year has been increased by those reserves or provisions. मतलब भाई ट्रांसफर फ्रॉम रिजर्व को हम लेस कब करेंगे, जब वो रिजर्व में से निकाला हुआ पैसा बुक प्रॉफिट को बढ़ा रखा है उसने। सपोज करो रिजर्व से पैसा निकला है बट बुक प्रॉफिट पर उसका कोई इंपैक्ट आया ही नहीं है, तो, तो हम कुछ नहीं करेंगे। ऑब्वियस सी बात है, जब इंपैक्ट आ गया होगा तभी तो हम कर रहे होंगे। तो ट्रांसफर टू रिजर्व तो ऐड कर दो, ट्रांसफर फ्रॉम रिजर्व को क्या कर दो, लेस। कभी तुमको ऐसा बोल दे कि इसका बुक प्रॉफिट पे कोई इंपैक्ट ही नहीं आया, अभी तक कुछ किया ही नहीं है, तो कुछ मत करना। कुछ करना कब है, जब वो ऑलरेडी क्रेडिट हो गया होगा, बुक प्रॉफिट को बढ़ा दिया होगा, तो उसको वापस से लेस कर रहे होंगे हम। ये देखो ये वाला पॉइंट अपन ने अभी अभी पढ़ा, 10 11 12 की इनकम्स को क्या करना है, लेस करना है, और इस इनकम को कमाने के लिए जो खर्चा करते हैं उसको क्या करना है, ऐड करना है। तो ये वाला पॉइंट अपन पढ़ चुके हैं। डेप्रीशिएशन छोड़ देते हैं, ये फोर्थ पॉइंट भी छोड़ देते हैं। ये देखो अगला पॉइंट, ये पॉइंट अपन पहले पढ़ के आ चुके हैं, पढ़ चुके हैं अपन। एओपी बीओआई की इनकम में जो हिस्सा मिलता है उसे लेस करना होगा, ये वो वाला पॉइंट है। देखो ये अमाउंट ऑफ इनकम आ गया, उधर एक्सपेंडिचर था। उसके बाद में अगला पॉइंट भी हम पढ़ चुके हैं, फॉरेन कंपनी वाला। फॉरेन कंपनी की ये वाली इनकम्स है तो, तो उसे क्या करना है, लेस, और इन इनकम को कमाने के लिए खर्चा है तो उसे क्या करना है, ऐड करना है। तो ये पॉइंट भी पढ़ लिया, इसको वापस पढ़ने की जरूरत नहीं। ये देखो उधर नोशनल लॉस आया था तो इधर नोशनल गेन आ गया है, उसी से रिलेटेड एसपीवी वाला पूरा पॉइंट सेम है। नेक्स्ट पॉइंट कहां पर गया भाई, ये रहा, royalty in respect of patent आ गया, एक इनकम थी इसी से रिलेटेड खर्चा है जो ये अभी नहीं पढ़ा है, ये पढ़ना है अपने को पॉइंट।
बाकी पॉइंट अपने को पढ़ने हैं, वो अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ लेंगे और ये सारे पॉइंट्स पूरे हो जाएंगे, फिर अपन अब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे। तो क्वेश्चन बैंक भी जरूर आपके पास में होना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट क्लास से अपन इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन करना भी स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।